नमस्कार, आप सभी का स्वागत है और इस वीडियो में बात कर रहे हैं हम एक ऐसे blood के बारे में, एक ऐसे खून के बारे में जो लैब के अंदर बनाया गया है। यह खून जो है वो यूनिवर्सिटी ऑफ ब्रिस्टल में प्रोफेसर और N I H R blood and transplant के डायरेक्टर एस्ले टॉय ने इस बारे में कहा कि स्टेम सेल्स को blood सेल्स में तब्दील करने की यह ट्रायल प्रक्रिया चल रही है और उन्होंने कहा कि इस प्रकार की प्रक्रिया जो है वो पूरी दुनिया में पहली बार हो रही है और अगर यह प्रक्रिया सही रही, ये ट्रायल प्रक्रिया सही रहा तो कुछ ही दिनों में हम Artificialblood तैयार कर लेंगे, जिस blood का ट्रांसफ्यूज़न जो है यानी यह blood हम किसी बीमार व्यक्ति को चढ़ा सकते हैं और उस व्यक्ति का हम ध्यान रख सकते हैं और इसका कोई साइड इफ़ेक्ट भी हो सकता है कि क्लिनिकल ट्रायल के बाद हमें देखने को न मिले। कुछ ऐसे लोग भी हैं जिनमें ये चढ़ाया गया है, जिनमें किसी प्रकार का कोई साइड इफ़ेक्ट नहीं देखने को मिला है। तो ये एक मील का पत्थर साबित हो सकता है मेडिकल फील्ड में, अगर इस प्रकार के कृत्रिम या Artificialblood का निर्माण सफल होता है तो। अगर बात करें तो यह जो blood है और इसकी जो डिस्कवरी है, जो खोज है, ये किसी जादू से कम नहीं है। दुनिया में पहली बार दो लोगों को लैब में बनाया गया डुप्लीकेट खून चढ़ाया गया है। हालांकि यह लैब में तैयार हुए खून का पहला क्लिनिकल टेस्ट है जो सफल रहा तो खून से जुड़ी बीमारियों से जूझ रहे लोगों के लिए ये एक संजीवनी बूटी का काम करेगा, ख़ास तौर पे उन लोगों के लिए जिनका blood ग्रुप काफ़ी rare होता है, दुर्लभ होता है, जो आसानी से मिलता नहीं है, वैसे मरीजों के लिए ये किसी वरदान से कम नहीं है। वैज्ञानिकों ने लैब में इस खून को बनाने में blood डोनर्स की मूल कोशिकाएं जो स्टेम सेल्स हैं उसका इस्तेमाल किया है और खून को तैयार करने के बाद पहले ट्रायल के तौर पे दो वॉलंटियर को पाँच से दस एम एल खून ही चढ़ाया गया है और उन वॉलंटियर्स को ऑब्जर्व किया जा रहा है कि उनमें किस प्रकार के साइड इफ़ेक्ट अगर होते हैं तो वो किस प्रकार के साइड इफ़ेक्ट होते हैं जो हम देख सकें। लेकिन खुशी की बात यह है कि इन वॉलंटियर्स के अंदर किसी भी प्रकार का कोई साइड इफ़ेक्ट अभी तक देखने को नहीं मिला है और अगर यह ट्रायल सफल होता है, अगर यह ट्रायल पूरी तरीके से सक्षम होता है तो यह जो कृत्रिम यानी कि Artificialblood है, ये पूरी मेडिकल साइंस की जो तरीका है बीमारियों को ट्रीट करने का, बहुत सारी बीमारियां जैसे हीमोफीलिया, थैलेसीमिया, इस पूरे तरीके को ये बदल करके रख देगा। कृपया करके आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर।